तो गाइस आप देख सकते हैं हमें क्या ही ज़बरदस्त लूट मिला है। So hello guys, welcome back to perfect gamer YouTube channel and हम लोग आ चुके हैं minecraft की फर्स्ट एवर video के साथ। गाइस बहुत दिन बाद मैं पहली बार minecraft का एक video लेकर आया हूँ गाइस। एंड गाइस इस video में बेसिकली मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कुछ सेटिंग्स की मदद से बहुत ही ज़्यादा ऑसम लूट पा सकते हैं और बड़े ही आराम से सर्वाइव कर सकते हैं अगर आप minecraft में सर्वाइव करते हैं तो। इस छोटे मोटे कुछ सेटिंग्स जो कि मैं आपको बताऊंगा। एंड ये सब सेटिंग जानने के लिए video को ज़रूर से देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का अमेजिंग सा video. सो गाइस हम लोग आ चुके हैं हमारे गेम के अंदर, minecraft गेम के अंदर, जो कि वर्जन 1.17 है। एंड गाइस अब मैं बताता हूँ कि आपको क्या करना है। तो गाइस सबसे पहले आपको क्रिएट न्यू वर्ल्ड पे क्लिक करके एक नया वर्ल्ड क्रिएट करना है गाइस। एंड गाइस अब मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो गाइस सबसे पहले तो आप कुछ भी नेम दे दीजिए गाइस, नेम मैटर नहीं करता कि आप क्या देते हैं। तो गाइस मैं अपना नेम दे देता हूँ परफेक्ट गेमर। एंड गाइस अब मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। तो गाइस यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अगर आप बिगिनर हैं, नए हैं minecraft में, तो आपको ये बोनस चेस्ट वाला ऑप्शन दिखेगा, इसको इनेबल कर देना है। एंड गाइस फिर नीचे स्क्रॉल डाउन करके सीड वाले ऑप्शन पर सबसे मेन सेटिंग है, सीड वाले ऑप्शन पर आपको ट्रिपल सिक्स कर देना है। एंड गाइस नीचे शो कोऑर्डिनेट्स भी कर देना है ताकि आपको विलेजेस ढूंढने में बहुत ही आसानी हो। तो ये सब सेटिंग्स आप अच्छे से देख लीजिए। एंड गाइस उसके बाद हम क्रिएट करते हैं हमारे वर्ल्ड को। जब क्रिएट हो रहा है तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। तो गाइस यहाँ पे हमारा न्यू वर्ल्ड क्रिएट हो चुका है। एंड गाइस जो हमने ये बोनस चेस्ट को इनेबल किया था वो गाइस आप देख सकते हैं ये हमारा बोनस चेस्ट है ना। हम इसे ओपन करेंगे तो हमको मतलब स्टार्टिंग में सर्वाइव करने के लिए जितनी भी चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी वो सब हम इधर मिल जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्स है, हमारा पिक एक्स भी है, स्टिक्स, कुछ वुड्स भी मिल गए और कुछ खाने की चीज़ें भी हमें मिल गई। तो गाइस जितना ज़रूरत है हम उसे रख लेते हैं। एंड गाइस जो आपको ज़रूरी है कि आप अगर इसके साइड में टॉर्चेस लगे होते हैं इसको भी आप निकाल कर रख लें, बहुत बाद में काम आते हैं। तो गाइस इतना सब कर लेने के बाद आप देख सकते हैं आपको सामने एक विलेज दिख रहा होगा। अब शो कोऑर्डिनेट्स वाला ऑप्शन को इनेबल किए थे इसलिए आपको तुरंत ही एक विलेज दिख जाएगा। गाइस हम जल्दी से बढ़ते हैं विलेज की ओर। गाइस ये बेसिकली फार्मर्स का विलेज है, इसमें आपको खेती बाड़ी की सामान मिलेंगी गाइस, मतलब फार्मिंग वाली चीज़ें मिलेंगी। तो गाइस जल्दी जल्दी चलते हैं। एंड यहाँ पे एक आयरन गोलेम भी है, आप अगर आपको इसे मारना आता है तो इसे मारकर आयरन भी लूट सकते हैं। तो गाइस ये हमारा विलेज, भाई हट जा सामने से आयरन गोलेम, भाई हट जा। एंड गाइस यहाँ पे आप अगर आगे जाते हैं थोड़ा सा तो आपको एक सरप्राइज़ देखने को मिलेगा आगे। चलिए देखते हैं।
ये हमारा विलेज, यहाँ पे फार्मर्स हैं हमारे। एंड गाइस अगर आप इधर से आगे जाते हैं तो आपको एक यहाँ पे टूटा हुआ ender portal means nether portal दिखता है गाइस। नेदर वर्ल्ड्स का एक पोर्टल दिखता है टूटा हुआ, आप इसे बनाकर फिक्स भी कर सकते हैं गाइस। एंड उसके पास ही आपको एक चेस्ट देखने को मिलता है। एंड गाइस इस चेस्ट को ओपन करते ही आपको एक गोल्डन एप्पल मिलता है गाइस, जो कि बहुत ही मुश्किल होता है बनाना, गोल्ड से बनता है। एक फ्लिंट स्टील और दो फायर चार्ज भी है। गाइस आपको नहीं पता फायर चार्ज क्या होता है तो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ गाइस। आप ऐसे फायर चार्ज को यूज़ करके ऐसे आग लगा सकते हैं अपने सामने। अगर आपके पीछे कोई ज़ॉम्बी या मॉब कोई पड़ा है तो अगर आप फायर चार्ज का यूज़ करके आग लगाते हैं तो वो उसमें जलकर मर भी सकता है। तो गाइस ये था हमारा इस चेस्ट में गोल्डन एप्पल के साथ flint steel and fire charge. And guys हम थोड़ा सा इधर से आगे बढ़ेंगे तो आपको दूर एक डेजर्ट टेम्पल देखने को मिलेगा गाइस। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डेजर्ट टेम्पल भी है। तो गाइस मैं थोड़ा स्किप कर देता हूँ। तो गाइस हम आ चुके हैं हमारे डेजर्ट टेम्पल के अंदर। एंड गाइस मेरे पीछे एक मॉब पड़ गया था, उसे फाइट करने के चक्कर में मेरा थोड़ा हेल्थ भी कम हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं गाइस। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर कैसे जाना है। तो गाइस आपको रेड वाले मतलब रेड वाले बॉक्स को खोद कर नीचे जाना है। गाइस आपको बीच वाले से बिल्कुल नहीं जाना है, अगर बीच वाले से आप जाते हैं तो नीचे गिरते ही टीएनटी एक्सप्लोड हो जाएगा। इसलिए गाइस आपको साइड से जाना है। तो जैसे आप देख सकते हैं मैं साइड से दो बॉक्सेस को माइन मतलब डिग किया एंड उसके नीचे चला गया। अब जो हमने टॉर्चेस रखे थे उसमें से हम एक निकाल लेते हैं एंड इधर थोड़ा रोशनी के लिए लगा देते हैं। एंड गाइस आप देख सकते हैं चार चार चेस्ट मिल गए हैं हमें। एंड गाइस बहुत ही औसम लूट है चारों चारों चेस्ट में। तो गाइस आप देख सकते हैं क्या ही मस्त हमें लूट मिल रही है चारों चेस्ट में। गाइस मैं ये स्किप कर देता हूँ। तो गाइस अब मैं बताता हूँ कि आपको बाहर कैसे निकलना है। जैसे जो आपको सैंड मिला था चेस्ट में से, उनको आपको ऐसे लगाना है, एक के ऊपर एक जंप करके लगाना है। एंड गाइस ऐसे करने से आप बिल्कुल ही आराम से बिना किसी दिक्कत के बाहर निकल जाएंगे। गाइस आप देख सकते हैं मैं जंप कर करके लगा रहा हूँ एंड गाइस हम बड़े ही आसानी से बाहर आ गए हैं। तो गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड वीडियो पसंद आए तो एक लाइक दीजिएगा। तो गाइस मैं मिलता हूँ आपको ऐसे अमेजिंग वीडियोस में। Till then take care, bye bye.